असलावलेकिवाइब आप्रवाइब इस विलाद पुटेवाली सिर्का और आज की इस वीडियो के नदर जो सेल्फोन में अन्बॉक्स करने वाला हूँ यह बिसिकली टेक्नो की एक नई सीरीज का सेल्फोन है जो के वो रिसेंटली लाँच कर रही है मुझे काफी टाइम तो इसका नाम भी समझ नहीं आया लेकिन इसका नाम है पॉवियर और बिसिकली जो सेल्फोन आज मैं अन्बॉक्स करने वाला हूँ यह पॉवियर 4 है यह जो सेल्फोन है इसके दो वेरियंट्स हा रहे हैं बिसिक लेकिन उसके बाद आतर ब्रैंट्स जो है वो इस चीज़ से साइट पर हो गए क्यूंकि फाबलेट्स जो है वो एक एंटाइले डिफरेंट कैटेगरी बन जाती है लेकिन टेक्नो ने इस बाद फिर हमें एक फैबलेट प्रोइड किया हूँ क्योंकि अपने प्राइस टैक कोई हाई लेवल की गेमिंग परफॉर्मंस के लिए नहीं बनाया गया इन फैक्ट इस मुवाइल फोन के इंदर जो चिपसेट लगाया गया है वो मीडिया टेक का हीलियो एट्वेटी टू चिपसेट है जो कि मेरे इसाब से कौड को चिपसेट है और को बहुत जादा हो सकती है क्योंकि इसका जो स्क्रीन साइज है वो काफी बड़ा है इस वाइल फोन के अगरा वेरियंट की बात करते हैं तो यहां पर जो हमारे पास वेरियंट मौजूद है यह कॉस्मिक शाइन कलर में आता है और यह तीन जीबी 32 वाला वेरियंट है बाक साइट पर कुछ इसकी मेन हाईलाइक लिखी गई है जिसमें इसका एंड्रोइट का वर्जिन लिखा हुए अच्छी बात यहां पर लेटिस्ट ही है तो एंड्रोइट क्यों इंक्लूट किया गया है उसके इलावा यहां पर दो गिगाहर्ट का क्वाड कोड़ चिपसिट है जो कीमिजियर ह ट्वेटीटीटू है, 7-inch का dot notch display है, 13 Megapixel का Quad camera set up है back side के उपर और इसके इलावा front camera जो है वो 8 Megapixel का लगाया गया है, main highlight जो है वो battery और इसका display होने वाला है, देख लेते हैं कि ये phone कैसा है, मुझे पता है आप इसे कुछ लोग कह रहे होंगे कि यार इस प्राइश टाइक में एक ऐसा बंदा है जिसको एक बड़े डिस्प्ले वाली डिवाइस चाहिए जिसके बहुत बड़े साइस की बैटरी लगाई गई हो तो यह मुबाइल फोन बिल्कुल राइट फिट इन हो जाता है और वह बॉक्स को अगर आप ओपन करते हैं तो आपको क्या मिल रहा है देख जका हूं यहाँ पर एक चीज़ जो के इंट्रीघॉस इज्व यह है क्यों के यह आडियो वीड्यो डिवाइस है तो यहाँ पर ब्डीयो स्पीकर को इंक्लूड किया गया है याशिंए By market की सबसे सब्सक्राइब वाइस है जिसमें आपको यह स्कृीन साइज और स्टेरियो स्पीकर देकने को मिल रहे हैं तो यह काफे इंट्रोस्तिंग है इसका जो बैक और फ्रेंट का हम पेपर है और हैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि डिवाइस की जो लुक है वो फॉर दा प्राइस काफी मज़दार है आपको ग्रेडियंट लुक देखने को मिलती है और इसमें लाइन्स है जो के आल अक्रॉस दा बॉडी जा रही है बाक पर फिंगरप्रेंट स्कैनर है और इसके इलावा जो स्क्रीन साइज है वो किसी भी डिवाइस के निस्बत बहुत जादा बड़ा है मेरे पास यहां पर आईफोन 11 प्रो मैक्स पड़ा है और आप देख सकते हैं कि इसके साइड पर आईफोन 11 प्रो मैक्स भी छोटा लग रहा है जबकि यह अच्छी बली भ जो गूगल असिस्टेंट है उसको कॉल करने के लिए होगा लेकिन बाइदर टाइम यह फोन होता है बाक्स के अंदर जो बाकी समान है उस पर नजर डाल लेते हैं आपको बॉक्स के अंदर क्या मिल जाता है यूजर मैन्वल इसके लावा क्योंकि यह टेक्नो का फोन है तो पॉलिटी है वो अच्य मिल रही है यह टेक्टनो का ब्रैंडड़ प्रोटेक्टर है मांचेस्टर सिटी की ब्रैंडींग यहां पर की गई है अधर दन दाट फॉर्दर इन द बॉक्स आपको एक सीर्ग्शं पिन देखने को मिल जाती है माईक्र यूएसभी केबल है एयर Class NFTs फीड़ेंँ पारून्स मौजूद है और उसके एलावा आपकी आपका charger मिल जाता है जया गैश के पारमant की कते है जया हुए निसपन थार कामर युर्झेट आपक्समरा एपक्ट नहीं को हैं लेकिन पहले की निदित तो सिम्स सिच्वेशन काफी सिंपल है कोई हाइबरिड वाला मजाक नहीं है दो सिम्स एक मेमरी काड आप बड़ी ही इजी इसके अंदर लगा सकते हैं अब मैं फोन को जल्दी से सेट अप कर लेता हूं और उसके बाद मिलते हैं तो फोन यहां पर फाइनली रेडी हो गया है और सबसे पहली चीज़ जो कि इस फोन के बारे में आप नोटिस करेंगे वो यह है कि यहां पर जो स्क्रीन साइज है वो साथ इंचिस है जो कि इसको किसी भी तरह से सिंगल हैंड डिवाइस नहीं मनाता अगर आपने इस फोन को है तो आपको दो हथों का इस्तमाल करना पड़ेगा और किसी टाइम पर इस साइज में टाबलेट आया करते थे लेकिन इसको अब मैं फैबलेट की कैटेगरी में कंसेडर करूंगा एंड्रॉड टैन यहां पर आउट आउफ दो बाक्स मिल जाती है तो डार्क वोड जैसी प्राइस के बारे में पूछ रहे थे तो इसकी प्राइस मैं आपको अभी कंफर्म कर देता हूं इसके बैसिकली दो वेरियंट्स आ रहे हैं पाकिस्तानी मारकिट के अंदर और यह सोला तारीक से ऑफिशल हो जाएंगे जो पोवियर फूर है वह आ रहा है बैसिकली सतरह प्राइस की जो में हाइलाइट्स है रहा है यहां पर इनकी बैटरी का कपासिटी होने वाली है क्योंकि शेहजार एमेज की बैटरी के साथ आते हैं यह बोबाइल फोन और वीडियो पर बहुत रहा है तो मैं यहां पर कोई वीडियो प्ले कर लेता हूं अजर आप साउंड कॉलिटी की बात करते हैं यह इसके विज्वेड क्वालिटी की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर जो स्क्रीन है वह मुकमल तौप अप फुल साइज डिस्प्ले है और यहां पर जो sound quality है वो भी मुझे काफी साथ पसंद आई है यह दो speakers के साथ आता है जिसकी वज़ासे यह इस price category का मेरे हसाब से सबसे अच्छा cell phone मन जाता है अगर आपको video या audio quality चाहिए इसके लावा side पर यह जो red color का button है यह basically google assistant के लिए दिया गया है तो आपने गूगल assistant को call करनी है उसके लिए dedicated button यहां पर मौझूद है अधर दाट overall जो इंटरफेस है वो techno का वही इंटरफेस है जो कि इससे पहले हमने techno के higher end में भी देखा है तो यह जो model है काफी हद तक उसी तरह के इंटरफेस में आ रहा है और वो सारी facilities आपको मिल रही है जो के upper end में थी त सबसे important बात यह है कि यह काफी ताथा bright images दे रहा है जो कि किसी दक अगर महंगे camera में बात की जाए तो problematic होती है लेकिन यहां पर यह एक फाइदा मन चीज है क्योंकि नॉर्मली 8 megapixel के जो camera's है वो problem create करते है back side के अगर आप camera's की बात करते हैं तो back side पर 4 camera's है जिन में main camera 13 megapixel का है उसके इलावा 2 megapixel का एक macro camera लगाया गया है तो अगर आपने किसी चीज के बड़े close up shots लेने हैं आप ले सकते हैं इसके इलावा यहां पर zoom की option भी है लेकिन वो digital है other than that 2 megapixel का boke camera लगाया गया है और 2 megapixel का एक और camera है जो के basically 2 megapixel नहीं है बलके VGA camera है जो के basically यह टेक्नो वा camera को नहीं मिल रही, front camera में भी 1080p video available है और back भी 1080p है और यहां पर जो LED flash है वो भी dual लगाई गई है तो यह एक इंट्रस्टिंग टाच है हमें एक भी नहीं मिलती आजकल और यहां पर दो दो लगाई गई है और वो भी bezel के अंदर मौजूद है तो normal scenario में आपको नजर भी नही अब अगेन मैं यहां पर यह से clear करना चाहूंगा कि this is not the fastest device जो कि इस प्राइस टाइग में आप आए कर सकते हैं तो अगर आपको सिर्फ performance चाहिए और भी devices available हैं लेकिन अगर आप एक ऐसा बंदा है जो कि अपने device पे बहुत जादा वीडियो देखते हैं या आपको जादा आपको आपको पाकिस्तान में पहले नहीं करती थी लाइकिन इस प्राइस टैग में फैबलेट में कोई नहीं था तो वह उनका बहुत मज़दार किसम का मूव है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेंगे फोन 16 तारीक से official हो रहा है तो आप इसको buy कर सकेंगे इस वीडियो मेटना ही थास विलाल साइनिंग आफ अलाहाफिस